अगर आपके पार जीओ कौन है छोटा वाला कीपेड वाला जीओ कौन है तो उसको आप कैसे रिसेट कर सकते हैं तो इस वीडियो में आपको वो कम्प्रीट बताने वाला हूं वो सेटिंग के वारे में कि कहां से आप रिसेट कर सकते हैं तो चलिए दूस्तों वीडियो को तो हे दोस्तों स्वागत आपका मेरी एक वर नए वीडियो में जिया दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं कम्प्लीट बताने वाले जीओ फॉन को रिसेट कैसे किया जाता है कि अलग फीचर होते हैं जीओ छोटे बारे जीओ पॉन में तो इस वीडियो में मैं कम्प्लीट बताने वाला हूं तो वीडियो को बिल्कुल भी इसके मत करना बनना आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे रिसेट करना पाता है क्या कैसे उसमें प्रोसेस होती है कुछ गड़बड़ी होने कारण आपका फॉन परमानेटरी बंद हो जाता है इसके लिए आपको इस वीडियो को बड़ी अच्छी तरीका से देखना होगा फुल पहुंच करना होगा तभी आपको समझ में आ जाएगा चले दूस्तों तो हम आपको लें चलते हैं अपनी जीओ फॉन मैंने यहां पर रात को रिकॉर्डिंग की ती इसलिए कुछ आपको प्रॉब्लम हो सकती है आपको यहां पर अपनी सेटिंग में चले जाना है तो चलते हैं यहां पर आपको नेटरवक सेटिंग यहां पर निजी करन और सारे यहां पर निकालते समय यहां पर आपको मिल जाएंगा ठीक है to device पर आपको Qlic करना है सब से नीचे आपको चले जाना है ठीक है जब आप सब से नीचे आ जाएंगे तो आप यहां पर आपको कानूनी जानकारी के बाद यहां पर phone reset सेट करें आपको मिल जाएगा ओके तो उस पर आपको सिंप्री से क्लिक कर देना यहां पर कुछ आपको एक्सेस यहां पर फिर से आपको कंफर्म कर देना ठीक है कंफर्म करने के बाद जो आपका फोन है वो ऑटोमेटरी बंद हो जाएगा बंद होके फिर चालू हो जाएगा ओके चालू होने के बार यहां पर बूटिंग अप लिखा हुआ है ठीक है स्वागत यहां पर कुछ और अवासा में यहां पर लिखा था आहे फैक्टरी रीसेट डू नौट रिमूव ओके तो यहां पर हमारी जो रीसेट होने लगा हमारा फॉन फिर इसके बाद फिर से थोड़ा बेट करोगे बेट करने के बाद आपको यहां पर इंकर इस डाटश फान को दिखा हुआ ठीक है तो चलिए यहां पर होने लगा अप धीडरे अपन फूरा ओपन हो जाएगा ओके आपका काफ़न रिसेट हो गया है